प्यारे बच्चों, आज के क्लास में हम कई टाइप का प्रश्न करने वाले हैं जो आपके exam में बार बार पूछा जाता है, अतः अंत तक बने रहेंगे। यहाँ पे जैसे क्वेश्चन ये कहता है कि संख्या इसमें पांच का स्थानीय मान और भैया अंकित मान में अंतर बता दो। अंकित मान का एक नाम और होता है, वो कहलाता है जातीय मान। कहीं कहीं जातीय मान भी लिखा हुआ मिलेगा। और याद रखना किसी का भी जाति नहीं बदलेगा, जाति नहीं बदलेगा, ये याद रखना। यानी कोई भी अंक का जो जातीय मान होगा वह खुद होगा, वह खुद होगा, याद रखना ये बात को। यानी आठ का जातीय मान आठ होगा, नौ का जातीय मान नौ होगा, पांच का जातीय मान पांच होगा, लेकिन स्थानीय मान बदलेगा स्थान के अनुसार, बदलेगा स्थान के अनुसार। जैसे इस प्रश्न में गौर से देखोगे, हमसे पूछा है पांच का स्थानीय मान और जातीय मान का अंतर। ये पांच का स्थानीय मान और जातीय मान का अंतर, तो भैया पांच यहाँ पे है नहीं। अब ये पांच का अगर हम बात कहूं कि स्थानीय मान भैया बता दो, स्थानीय मान बता दो, तो आपको देखना होगा कि पांच के मां स्थान पर है, तो कहोगे इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार के स्थान पर है, अतः पांच का स्थानीय मान भैया पांच हजार हो जाएगा। दूसरा तरीका भी इसको निकालने का है, जिसका स्थानीय मान पूछे उसके बाद अंक देखो, तो पांच के बाद अंक गो है, एक दो तीन अंक है, तो भैया तीन जीरो डाल दो तो पांच का स्थानीय मान निकल जाएगा। क्लियर है। अब हम पांच का अगर भैया आपसे कहूं कि अंकित मान यानी कि जातीय मान बता दो, तो अंकित मान वह अंक खुद होगा, यानी पांच ही होगा। ठीक है ना। पांच का अंकित मान पांच, सात का अंकित मान सात, जो भी अंक का अंकित मान पूछे वह खुद होगा। और ये दोनों का अंतर यानी कि घटाओ आपसे पूछा है, तो दस में से पांच गया पांच, नौ नौ चार, यानी चार हजार नौ सौ पंचानवे, यानी बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। रुक जाइएगा, आगे ये क्वेश्चन और यहां पे देखते हैं आपके लिए। कहता है ये वाला संख्या में आठ का स्थानीय मान बता दो, तो यहां पर देखो आठ के मान स्थान पे है भैया, तो इकाई दहाई के स्थान पे है, यानी आठ का स्थानीय मान कितना होगा, अस्सी होगा। ऐसे भी आप देख सकते थे आठ का स्थानीय मान यानी आठ के बाद एक अंक है तो एक जीरो डाल दो। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को देखने का हम विचार करते हैं। यहां पे कहता है संख्या में छह का अंकित मान और स्थानीय मान का योग बता दो। ठीक है भैया, बता देते हैं। ठीक है, अगर ये छह यहां पे है, गौर से देखो, अगर ये छह का आप निकालोगे स्थानीय मान, आप निकालोगे स्थानीय मान, तो कहोगे इकाई दहाई सैकड़ा हजार के स्थान पे है, अतः छह का स्थानीय मान कितना होगा, छह हजार। या ऐसे भी कह सकता था कि छह के बाद एक दो तीन अंक है, तीन को जीरो डाल दो, स्थानीय मान निकल जाएगा। और भैया अगर इसका अंकित मान की हम बात करें तो खुद छह ही होगा, अंकित मान बदलता नहीं है, जातीय मान बदलता नहीं है। इसका क्या पूछा है, योग पूछा है। क्या पूछा है, योग। योग क्या होगा, तो जोड़ दो, तो कहोगे छह हजार छह होगा, यानी आपका उत्तर कौन हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। रुक जाइएगा, दशमलव वाला संख्या की भी हम बात करेंगे यहाँ पे। अब यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन कहता है ये संख्या में दो तीन के दो यानी कि तीन दो बार आया है। गौर से यहां पर देखिए, यहां पे तीन यहां पे भी आया है और तीन यहां पे आया है, यानी कि ये दोनों तीन की बात कर रहा है कि स्थानीय मान के बीच क्या अंतर है, यानी ये दोनों तीन का स्थानीय मान के बीच क्या अंतर है। तो अगर हम ये तीन का स्थानीय मान निकालूं तो कहोगे एक दो तीन चार पाँच छः सात शून्य, है ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात शून्य देना होगा। क्यों? क्योंकि तीन के बाद एक दो तीन चार पाँच छः सात अंक है, अतः इसका स्थानीय मान तीन के बाद सात शून्य देने पर निकलेगा। उसी ढंग से भैया अगर ये वाला तीन की हम स्थानीय मान की बात करें तो तीन के बाद दो अंक है, अतः दो शून्य देंगे तब ये तीन का स्थानीय मान निकलेगा। इसी का भैया हमसे क्या पूछा है, अंतर। तो घटा दो, जीरो जीरो, ये हो जाएगा सात, ये हो जाएगा नौ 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 दो, बस यही हमारा उत्तर होगा। कौन में है उत्तर देख लो, सात सौ तो सिर्फ इसी में नजर आ रहा है भैया, यानी ये ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। यहां पे कहता है, देखो दशमलव वाला क्वेश्चन है ये, दशमलव वाला कहता है ए दशमलव इतना में चार का अंकित मान क्या होगा। मैंने क्या बताया, अंकित मान यानी कि जातीय मान, यानी कि जातीय मान क्या होगा, नहीं बदलेगा, जातीय मान नहीं बदलेगा, यानी ये चार का जातीय मान क्या होगा, चार ही होगा, चाहे दशमलव में हो या बिना दशमलव में हो, जातीय मान कहीं नहीं बदलेगा, याद रखना। आगे हम यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन और कहता है इसमें तीन का स्थानीय मान क्या होगा, लेकिन संख्या दिया हुआ है दशमलव में। यहां पे गौर करिएगा, जीरो दशमलव जीरो सात तीन पाँच नौ में ये तीन का हमें स्थानीय मान निकालना था। क्या निकालना था, स्थानीय मान निकालना था। अंकित मान होता तब तो तीन ही हो जाता। तो याद रखना यहां पे निकालने का तरीका है कि दशमलव के इधर की ओर देखना कि केम्मा स्थान पर अंक है। जैसे तीन की बात कर रहा है तो एक दो तीसरा स्थान पर है, तो इसका स्थानीय मान हो जाएगा तीन बटा एक दो तीन है तो एक पर तीन गो जीरो। या ऐसे भी इसको हम कह सकते हैं दोस्त, ऐसे भी इसको हम कह सकते हैं कि तीन का स्थानीय मान का मतलब होगा दशमलव जीरो जीरो तीन। क्लियर है, दशमलव जीरो जीरो तीन। अब इसको हल करोगे तो क्या होगा, तीन बटा एक हजार। क्लियर है, बात आया समझ में? दशमलव में रहेगा तब भी बना लोगे, यानी तीन बटा एक हजार, यानी सी ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। यहां देखिएगा कि क्वेश्चन किस प्रकार से आपके exam में घुलाकर पूछा जाता है। कहता है छह बटा आठ में पांच और छह बटा पच्चीस में चार के स्थानीय मानों का योग क्या होगा। तो क्या करिएगा, कुछ नहीं करिएगा, आप सबसे पहले तो इसको दशमलव में बदलिए। कैसे बदलिएगा, तो भैया छह में आपको आठ से भागा देना होगा, जीरो आठ सत्ते छप्पन, ये आ जाएगा चार, फिर जीरो आठ पच्चीस चालीस, यानी आपका आ जाएगा जीरो दशमलव पचहत्तर। क्लियर है दोस्त। फिर इसको दशमलव में कन्वर्ट करिए, यानी छः में पच्चीस से भागा दीजिए, दशमलव जीरो पच्चीस दूनी पचास, ये बच गया दस, फिर एगो जीरो पच्चीस चौ सौ, कितना आ गया दोस्त चौबीस, यानी ये आ गया जीरो दशमलव चौबीस। सबसे पहले दशमलव में कन्वर्ट कर लिए। अब यहाँ पे हमको गौर से बताओ, हमको ये वाला पचहत्तर में पाँच का स्थानीय मान क्या होगा, तो तुम कहोगे भैया इकाई यहां से देखो एक दो, यानी पांच बटा दशमलव के बाद दो अंक, दो अंक यानी कि दो जीरो डालना होगा, नहीं? या इसको ऐसे भी देखो दशमलव जीरो पाँच ऐसे भी कर दो, जो अंक है ना उसके पहले जीरो बैठा दो तो दशमलव जीरो पाँच कर दो, तभी पाँच बटा क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। अब रुक जाइएगा, अब हम इसकी बात करते हैं। ये वाला में कहता है भैया चार का स्थानीय मान, तो इसमें अगर चार का स्थानीय मान निकालोगे तब क्या आएगा, तो कहोगे भैया दो अंक के बाद है, एक पहला दूसरा के बाद है, यानी चार बटा ए भी क्या हो जाएगा सौ। अब यही दोनों का हमसे भैया योग पूछा है, यानी पाँच बटा सौ प्लस चार बटा सौ यानी नौ बटा सौ आपका प्रश्न का उत्तर होगा, जो ऑप्शन सी में है। क्लियर है? इस ढंग से निकाल लोगे, यानी दशमलव में बदल लोगे, उसके बाद जिसका स्थानीय मान पूछा उसका स्थानीय मान निकाल दो, इसमें स्थानीय मान निकाल दो, दोनों को जोड़ दो। वही तो कहा था कि इसमें पांच का और इसमें चार का स्थानीय मान का योग क्या होगा। तो हम समझते हैं स्थानीय मान जातीय मान से जुड़ा हुआ क्वेश्चन अगर आपके exam में आ जाए तो मां कसम आप छोड़ने वाले में से अब नहीं है। चलिए भैया अब हम बात करते हैं अगला टाइप का क्वेश्चन को, जिससे सब लोग परिचित हैं, लेकिन फिर भी हम बेसिकली तौर से आपको समझाने का प्रयास करेंगे ताकि ये बात दिमाग में बैठ जाए कि आखिर ये होता कैसे है। गौर से समझिए, कहता है भैया एक संख्या है, गौर से समझना है आपको, एक संख्या है जिसको आपने 627 से भैया भागा दिया, 627 से भागा दिया तो 43 शेष बच गया, यानी इतना शेष के रूप में बच गया। अब बाकी भैया इतना पूरा पूरा इससे क्या हो गया, इससे पूरा पूरा इतना कट गया और 43 क्या बच गया, शेष बच गया। तो उस संख्या में अगर हम 19 से भागा दें तो क्या शेष बचेगा। ये क्वेश्चन कहता क्या है, तो सबसे पहले जब भी ऐसा क्वेश्चन आए ना तो पहले जांच करो कि ये क्वेश्चन बनेगा कि नहीं बनेगा। यह क्वेश्चन का हल तभी संभव होगा जब ये वाला से पहले का भाजक पूरा पूरा कट जाता हो, यानी 627 में पहले तो आपको 19 से भागा देकर चेक करना होगा, अगर ये पूरा पूरा कटेगा तभी इसका उत्तर देना संभव होगा, अन्यथा इसका उत्तर आंकड़ा अपर्याप्त होगा, याद रखना इस बात को। अब यहां पर देखो तो उन्नीतिया भैया यहां हो जाएगा संतावन पांच, उन्नीतिया संतावन, बिल्कुल भैया ये कट जा रहा है, यानी बनाना संभव है, बनाना संभव है, इस क्वेश्चन को बनाया जा सकता है। तब अब समझो ये क्वेश्चन को बनाओ कैसे, तो कहता है संख्या को 627 से भागा देते हैं तो 43 शेष बच जाता है। यदि ये संख्या को 19 से भागा देंगे, 19 से भागा देंगे तो क्या शेष आएगा। तो एक बात बताओ भैया, चूंकि 19 से ये 627 तो पूरा पूरा कट रहा है ना, और 627 से ये वाला संख्या भी यहां तक पूरा पूरा कट गया था। अब जो ये बच गया शेष, इसी को तो सिर्फ पता करना रह गया, बाकी किसको में भागा देंगे 19 से तक कितना शेष आएगा, यानी उन्नीस दूनी अड़तीस, है ना, आपका उत्तर कितना आ जाएगा पांच, कितना आएगा पांच। तो इसी क्वेश्चन को हम लोग बताते हैं कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो हमको इतना करने की आवश्यकता नहीं है, इतना करने की आवश्यकता नहीं है। क्या करते हैं, शेष में ही शेष से भागा देकर शेष पता कर लेते हैं। इसका ट्रिक यही निकलकर सामने आता है कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आवे तो जो शेष दिया हुआ है ना, शेष कितना है 43, इसमें जिससे भागा देने की बात किया है उससे भागा देकर शेष निकाल लो, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? वही काम तो मैंने यहाँ पे किया है। क्लियर है? अतः इतना काम करने के बजाय क्या करना है, जो शेष बच रहा है उसी में उससे भागा देकर, जिसे भागा देने की बात किया उसे भागा देकर शेष निकाल लेना। लेकिन ध्यान रखना एक बात को, कभी कहेगा ना कि संख्या में भागा देने पर इतना शेष बचता है तो उस संख्या के दुगना में, फिर कहेगा उस संख्या के तिगुना में, फिर कहेगा उस संख्या के वर्ग में, फिर कहेगा उस संख्या के घन में फलना से भागा दें तो क्या शेष बचेगा। तो याद रखना, अगर कहे संख्या के दुगना में भागा देने के लिए तो शेष को दुगना करके उससे भागा देना, कहेगा संख्या के तीन गुना भागा देने के लिए तो शेष को तीन गुना करके उससे भागा देकर शेष निकाल लेना, कहेगा संख्या के वर्ग में भागा देने के लिए तो शेष का वर्ग करके उससे भागा देकर शेष निकाल लेना, कहेगा संख्या के घन में भागा देने के लिए तो क्या करना, शेष को घन कर लेना और घन में उससे भागा देकर शेष निकाल लेना। जैसे इस क्वेश्चन में देखो क्या कहता है, यहां पे गौर से समझने का प्रयास करिएगा। कहता है एन यानी कि एक पूर्ण संख्या है जिसे शेष से भागा दिया जाता है तो चार शेष बचता है। तो टू एन को गौर से समझो, यहां पे क्या लिखा है दोस्त, क्या लिखा है टू एन, क्या लिखा है टू एन को शेष भागा देंगे तो क्या शेष बचेगा, यानी एन को भागा देने पर ये शेष बच रहा है तो टू एन को भागा देने पर क्या शेष बचेगा, यानी इसका दुगना में भागा देने की बात कर रहा है, दुगना में। ऐसे भी क्वेश्चन को हम कह सकते थे कि एक संख्या में शेष भाग देने पर चार शेष बचता है तो संख्या के दुगना में शेष भागा देने पर क्या शेष आएगा, तो संख्या के दुगना कहेगा तो शेष को भैया दो गुना कर लेना, कितना होगा चार दूनी आठ, और उसको मैं जिससे भागा देने की बात किया है उससे भागा देकर शेष निकाल लेना, यानी आपका उत्तर कौन होगा, दो होगा। आ रही है बात समझ में? तो रुको, एक क्वेश्चन और है आपके बीच, कहता है किसी संख्या को पांच से भागा देने पर तीन शेष भैया बचता है, यदि उस संख्या के वर्ग को, किसको करा, उस संख्या के वर्ग को पांच से भागा देने पर क्या शेष आएगा। तो यहां पे देखो संख्या के वर्ग को भागा देने की बात किया है, क्लियर है। तो जो शेष बच रहा है ना, तो शेष का क्या निकाल लोगे, वर्ग। क्यों? क्योंकि संख्या में भागा देने की बात करता तो संख्या में पांच से भागा देते, संख्या के दुगना में भाग देने की बात करता तो इसका दुगना करके भागा देते। अब कहता है संख्या के वर्ग में भाग देने की बात कर रहा है तो इसका वर्ग कर दो, तीन का वर्ग कितना होगा नौ, और उसको मैं जिससे भागा देने की बात किया है उससे भागा दे दो, आपका आंसर भैया आ जाएगा। कितना आ जाएगा, शेष बचेगा चार। आ रही है बात समझ में? ये सब तो जानते ही होंगे आप लोग। तो चलिए भैया अब हम बात करते हैं दो अंकों की संख्या पे आधारित क्वेश्चन, जो समीकरण का क्वेश्चन है, अब बहुत आपके exam में आता है। मान लो एक दो अंकों की संख्या हम लेते हैं बहत्तर, ठीक है। अब इसको में सबको पता है कि ए वाला भैया होता है इकाई का अंक और ए वाला भैया होता है दहाई का अंक, होता है या नहीं होता है। अब यहां पे प्रश्न में आता है ना कि अंकों को अंकों को पलटने पर, पलटने पर बनी संख्या। तो अंक पलटने का मतलब दो चल जाएगा दहाई के स्थान पे, सात चल जाएगा इकाई के स्थान पे, यानी ये संख्या बन जाएगा 27। क्लियर है। और ये दोनों का अंतर की बात करेगा, यहाँ पे किसकी बात करेगा, अंतर का, अंतर का। तो अंतर यहां लिख देते हैं। अगर इसके अंतर की बात करोगे ना तो कितना आएगा, तो 12 में से 7, ध्यान देना, 12 में से 7 गया 5, आई बच गया 8, 8 सॉरी 6 में से 2 गया 4, कितना आ गया 45 आ गया। क्लियर है। और कभी योग की भी बात करेगा, योग कितना आएगा वो भी निकाल दो, तो कहोगे सात दो नौ और फिर आएगा सात दो नौ। याद रखना दोस्त यहाँ पे एक बात, योग जो होता है ना वो ग्यारह का मल्टीपल होता है और अंतर जो होता है वह नौ का मल्टीपल होता है। नौ पच्चे पैंतालीस, ग्यारह निन्यानवे। यानी हम कहना क्या चाह रहे हैं, अगर ये दोनों अंकों का अंतर की बात किया जाए ना तो जो अंतर आया वह नौ का मल्टीपल यानी पैंतालीस बटा नौ कर दोगे, दोनों का अंतर निकल जाएगा, सात में से दो गया पांच। और भैया अगर योग निकालना हो दोनों अंकों का, ये दोनों अंकों का योग निकालना हो तो ये अंक संख्या और अंकों को पलटने से बनी संख्या का योग में ग्यारह से भागा दो दोगे, कितना से भागा दे दोगे, ग्यारह से भागा दे दोगे तो इसका योग निकल जाएगा नौ। देखो सात दो नौ, यानी हम कह सकते हैं कि अंतर जो है नौ का मल्टीपल और योग जो है ग्यारह का मल्टीपल होता है। इससे बहुते क्वेश्चन बनता है, नहीं समझ में आया होगा टेंशन मत लेना, आगे यहां पे समझने का प्रयास करो, आपको बिल्कुल बन जाएगा। कहता है दो अंकों की संख्या, ठीक है भैया, और अंकों को स्थान को आपस में बदलने पर बनी नई संख्या। ये हुआ दो अंक की संख्या, ये हुआ अंकों का क्रम बदलने से बनी नई संख्या का अंतर दिया हुआ है 45, अंतर दिया हुआ है 45, अंतर के का मल्टीपल होता है 9 का, यानी इसमें 9 से भागा दोगे तो क्या निकलेगा, ये दोनों जो संख्या है ना उसके दोनों अंकों का अंतर निकलेगा। तो हमसे पूछता है दोनों अंकों के बीच अंतर क्या है। अगर अंक एक्स वाई है तो दोनों अंकों के बीच अंतर क्या है, तो अंतर निकालने के लिए क्या करोगे भैया, इसको मैं 9 से भागा दे दो, नौ पचे पैंतालीस, अंकों का अंतर कितना होगा भैया, पांच होगा। अगर इकाई दहाई का अंक एक्स और वाई हो तो दोनों अंकों का अंतर कितना होगा, पांच होगा। रुक जाइएगा, जैसे इस क्वेश्चन को गौर से समझिए। कहता है एक दो अंकों वाली एक संख्या है, अंकों के क्रम को बदलने पर प्राप्त संख्या के बीच अंतर दे रखा है चौवन का, अंतर दे रखा है चौवन का, तो दोनों अंकों के बीच अंतर क्या होगा, यानी x माइनस वाई आपसे पूछा है तो अंतर नौ का मल्टीपल होगा, यानी ये चौवन है संख्या और संख्या के अंकों को बदलने से बनी संख्या का अंतर चौवन है, तो चौवन भागा नौ कर दो, आपका नौ सौ का चौवन, दोनों अंकों का अंतर निकल जाएगा छह, यानी जो संख्या होगा उसका अंकों का अंतर कितना होगा, छह होगा। अब इससे क्वेश्चन समीकरण में कैसे पूछा है ये देखो आपके exam में। कहता है दो अंकों वाली एक संख्या, ठीक है भैया, और उसके दोनों अंकों के स्थान बदलने से प्राप्त संख्या का योग क्या दिया है, योग, जो ही योग दिया है तो योग भैया ग्यारह का मल्टीपल होता है। क्लियर है, यानी इकाई और दहाई का अंक एक्स और वाई हो तो अंकों का योग हो जाएगा ग्यारह का मल्टीपल, योग का मल्टीपल। योग कितना है 132, यानी 132 भागा ग्यारह कर देंगे तो अंकों का योग निकल जाएगा। कितना आएगा भैया? तो 12। अब कहता है यदि अंकों का अंतर चार हो, यानी x minus Y कितना दे रखा है चार, तो आपको बताना है कि संख्या क्या है। नहीं निकाल लोगे भैया, x का मान कभी भी योग और अंतर दे दे तो x का मान जोड़ के आधा, y का मान घटा के आधा। तो x का मान जोड़ के आधा करो तो बारह से सोलह का आधा कितना होगा चार। अब y का मान क्या होगा दोस्त, तो कहोगे घटा के आधा, बारह में से चार गया आठ का आधा चार, यानी संख्या होगा चौरासी या अड़तालीस। क्लियर है, चौरासी या अड़तालीस। ऑप्शन में देखो चौरासी है, टिकट मार दो, क्योंकि इकाई का अंक अगर चार होगा, दहाई आठ होगा तो संख्या चौरासी होगा, और इकाई आठ होगा, दहाई चार होगा तो संख्या अड़तालीस होगा। क्लियर है। देखो एक क्वेश्चन से और यहाँ पे डिस्कस करते हैं। यहाँ पे कहता है एक दो अंकों की संख्या के अंकों का योग ग्यारह है, यानी अंक अगर भैया एक्स वाई है तो इसका योग कितना दे रखा है, ग्यारह दे रखा है। ठीक है, आगे बोलता है यदि हम उसके अंकों को परस्पर बदल देते हैं तो बनी संख्या और नई संख्या मूल से 45 कम हो जाता है, यानी बनी हुई नई संख्या मूल संख्या से 45 कम हो जाता है, यानी दोनों के बीच अंतर 45 का हो जाता है। अंतर 45 का हो जाता है, यानी कि अंकों का अंतर क्या होगा, 9 का मल्टीपल होगा, यानी 45 भागा 9 होगा, यानी कितना होगा, 5 होगा। अब आप ही बताओ x का मान क्या होगा, 16 का आधा 8, अब y का मान क्या होगा, घटा के आधा, ग्यारह में से 5 किया 6 का आधा 3, तो संख्या कौन होगा, या तो तिरासी होगा या अड़तीस होगा। क्लियर है। अब देखो आपके ऑप्शन में कौन है, तिरासी, टिकट मार दो, ये आपका सही उत्तर होगा। अंतर दे दे तो अंकों का अंतर 9 से भागा देने पे निकल जाएगा, योग दे दे तो 11 से भागा देने पर अंकों का योग निकल जाएगा। ये बात आप समझ रहे होंगे। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन को और देखते हैं, यही क्वेश्चन है, ठीक है। कहता है एक दो अंकों का संख्या का और उसके अंकों को आपस में बदल देने से बनी संख्या का योग निन्यानवे है, है ना। संख्या और अंकों को बदलने से बनी संख्या का योग निन्यानवे है, यानी कि अंकों का योग क्या होगा, तो ग्यारह का मल्टीपल होगा इसका, यानी निन्यानवे भागा ग्यारह, यानी कितना होगा दोस्त, तो नौ होगा। फिर कहता है यदि दोनों अंकों का अंतर तीन है, यानी x माइनस वाई कितना दे रखा है तीन। आप ही बताओ x का मान निकालना हो तो जोड़ के आधा यानी छः, और y का मान निकालना हो तो घटा के आधा यानी कि तीन, तो तुम ही बताओ संख्या कौन होगा, तो या तो तिरसठ होगा या भैया छत्तीस होगा। अब ऑप्शन में देखो तिरसठ है, टिकआउट मार दो, क्लियर है। आइए बात समझ में, अगर संख्या तिरसठ है तो अंकों को पलटने से बनी संख्या छत्तीस होगा, अगर संख्या छत्तीस है तो अंकों को पलटने से बनी संख्या तिरसठ होगा। क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं। देखो ये क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलता है, ये भी समीकरण का ही क्वेश्चन है। कहता है एक लड़के को एक संख्या को बारह से गुना करने के लिए कहा गया है ना, आप ही को कहा गया होगा बारह से गुना करने के लिए, लेकिन आपने क्या किया, संख्या को इक्कीस से गुना कर डाला। कहा गया था बारह से गुना करने के लिए, लेकिन आपने इक्कीस से गुना कर दिया, नतीजा सही उत्तर तिरसठ ज्यादा आ गया। सोचो, इसको दो तरीका से आपको हम बताते हैं समझने के लिए। अगर संख्या भैया एक हो, क्या हो संख्या एक हो, तो एक में तुम बारह से गुना करता तो भैया आता बारह, लेकिन तुमने क्या किया, एक में इक्कीस से गुना कर दिया, यानी उत्तर कितना आ गया इक्कीस। ये गलत उत्तर हुआ। तो सही उत्तर से गलत उत्तर कितना अधिक आया, सही उत्तर से गलत उत्तर कितना अधिक आया, तो कहा कि नौ अधिक आया। बात को समझो, कितना अधिक आया, नौ अधिक आया। और यहां पे कहता है कितना अधिक आया, तिरसठ। तब तुम कह सकते हो ना जी कि अनुपातिक नौ का वैल्यू हो गया तिरसठ, तो संख्या क्या है, यानी एक का वैल्यू कितना हो जाएगा सात, यानी संख्या कितना है सात। अगर ये बात आपको समझ में नहीं आया तो ऐसा करो कि संख्या को हम एन मान लेते हैं, नंबर नंबर संख्या क्या था, एन था। तो सोचो एन को अगर बारह से गुना करता तो बारह एन आता, संख्या बारह एन आता। तुमने क्या किया, इक्कीस से गुना किया, तो एन को इक्कीस से गुना किया तो आ गया उत्तर कितना, इक्कीस एन। इसी का अंतर जो है कितना दिया है, तिरसठ की। ये जो नया उत्तर गलत उत्तर आया वो सही उत्तर से तिरसठ ज़्यादा आया है, तो ई घटाव ई करेंगे तो कितना आना चाहिए, तिरसठ, यानी नौ एन का मान आ गया तिरसठ, तो भैया एन का मान कितना आ जाएगा सात, यानी संख्या कितना है सात। ऐसे नहीं बना लोगे। अब देखो, अब लास्ट में एक तरीका हम और बताते हैं, जितने क्वेश्चन भी किए हैं अगर तरीका पता नहीं है तो आपके पास समीकरण बनाने का एक तरीका है ऑप्शन, जिससे सबको आप बना सकते हो ऑप्शन से। जैसे इस क्वेश्चन को देखो, ऑप्शन जरूर लगाना, समीकरण का जब भी क्वेश्चन आवे तो उसका प्रयास ऑप्शन से बनाने का करो, ज्यादा बेटर से बन जाएगा। जैसे देखो यहां पे कहता है दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग नौ है। देखो तो आठ दो दस, अंकों का योग दस आ रहा है, ये उत्तर मेरा नहीं होगा। तीन जीरो तीन, अंकों का योग नौ आना चाहिए, नहीं आ रहा है, लेकिन है ना आठ दो दस, नौ एक दस, देखो ये भी दस आ रहा है, ये भी नहीं होगा। यहां देखो आठ एक नौ, एक ही ऑप्शन से आपका आंसर निकल गया बी। क्लियर है, बी। अगर उससे नहीं निकलता, अगर दो को मिल जाता तो दूसरा ऑप्शन से चेक हम कर लेते, है ना, ए वाला से, कि संख्या को नौ से गुना अंकों के उल्टे क्रम से प्राप्त संख्या से दुगना है, इसको से चेक कर लेते। कर दूं का, रुक जाओ तो कर, कर दिखा देते हैं यहाँ पे कैसे चेक करते। तो ये कहता है संख्या, मान लो कि संख्या अठारह आ रहा है तो इसको नौ से गुना करने पे, यानी अठारह में नौ से गुना करेंगे तो एक सौ बासठ आएगा। अंकों के उल्टे क्रम में, यानी कि अठारह है तो उल्टा क्रम क्या हो जाएगा इसका, इक्यासी, पलटेंगे तो इक्यासी हो जाएगा, से प्राप्त संख्या के दुगने के समान है, इसके दुगने के समान है, यानी एक के समान आ रहा है क्या? तो हाँ आ रहा है, यानी उत्तर हमारा यही होगा। ऐसे तो इसका उत्तर पहले ऑप्शन से ही निकल गया था। तो कभी भी समीकरण का क्वेश्चन आवे तो उसको ऑप्शन से बना लीजिएगा। एक बात और यहाँ पे लगले आपको पहले बता दूं कि pdf अगर चाहिए ना तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, है ना, उसको आप Join कर लीजिए, वहां से पूरा का pdf आपको मिल जाएगा। और अगर मेरा किन्हीं को क्लास चाहिए तो KTC classes नाम का मेरा ऐप है, है ना, प्ले स्टोर पर, प्ले स्टोर पर ये ऐप है, इसको डाउनलोड करके इसमें रजिस्टर कर लीजिएगा, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। ठीक है, इसके आगे का क्लास कल लेकर पहुंचते हैं। जब तक खुश रहिए, मंगल रहिए। Okay, bye bye.